Hello learners, welcome to MS Study Guru. आज की वीडियो स्पेशली डेडिकेटेड है उन लर्नर्स के लिए जिनका जेआरएफ क्लियर हो गया है या नेट क्लियर हुआ है या एडमिशन टू पीएचडी ओनली वाला कट ऑफ क्लियर हुआ है। अब वो आगे सोच रहे हैं पीएचडी में एडमिशन लेने का और उनको पता ही नहीं है कि कैसे research proposal बनाना है, क्या करना है। उनके बारे में ही, उनके हेल्प के लिए ही आज ये वीडियो बनाने वाली हूँ। पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। ठीक है जी। सो, देखिए, अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये रहती है कि हम लोगों का मास्टर्स, आप जैसे इकोनॉमिक्स की बात करें, मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स आपका हो गया, आपने इकोनॉमिक्स में मास्टर्स की, आपने थेरेटिकल चीजें पढ़ी हैं इसमें तकरीबन सारी, है ना, मतलब थ्योरी रिलेटेड चीजें पढ़ी हैं। और रिसर्च का बहुत सारे लर्नर्स को तो बिल्कुल एबीसी भी नहीं पता रहता मास्टर्स करने के बाद भी, नेट क्लियर करने के बाद भी। बस वो हमने एक रिसर्च एप्टीट्यूड यूनिट जो हम करते हैं पेपर वन में और एक स्टैट्स इकोनोमेट्रिक्स का यूनिट करते हैं इकोनॉमिक्स में, वो पढ़े होते हैं, बस उस अकॉर्डिंगली पढ़े होते हैं जिस अकॉर्डिंग एग्जाम क्लियर हो जाए। अब प्रॉब्लम आती है कि उन चीज़ों को प्रैक्टिकली अप्लाई करना है, research proposal बनाना है, पीएचडी करनी है, तो प्रैक्टिकली उन चीज़ों के बारे में हमको पता नहीं है कैसे एक अच्छा प्रपोजल बनाए, कैसे अच्छी यूनिवर्सिटी में हमारा सिलेक्शन हो जाए। और ताकि देखो दो तीन चीज़ें हैं यहाँ पे, अगर आपका research proposal अच्छा है, थोड़ा रिसर्च का बेसिक्स आपका अच्छा है, तो एक अच्छी यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन मिल जाएगा। दूसरी चीज़ कि आपका जो सुपरवाइजर है उससे आपको ज़्यादा डांट वगैरह नहीं बाद में सुननी पड़ेगी, है ना, तो वो ये चीज़ें रहती हैं। तो यहाँ पे एक बेसिक सा आज वीडियो है ये, इसमें मैं आपको कुछ ऐसे बेसिक स्टेप्स बताऊंगी research proposal बनाने के और कैसे उनको बनाना है, उनके लिए क्या क्या टूल्स यूज करने हैं। देखिए स्टेप्स तो सबको पता रहते हैं, बहुत यूट्यूब पर वीडियोस बनी हुई है जिसमें research proposal के स्टेप्स लिखे हुए हैं, ठीक है। बट मेरा यहाँ पे मोटिव ये है आपको समझाना कि वो जो आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रपोजल बनाना है, बनाना कैसे है, ठीक है, मतलब उसके लिए टूल्स कौन से यूज करने हैं। मैं आप सबको बता दूं कि एनआईआरएफ रैंकिंग में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज की लिस्ट में सेकंड, फर्स्ट सेकंड नंबर पे यूनिवर्सिटी रहती है जिससे मेरा पीएचडी हुआ है, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना। और यहाँ पे बहुत ही, जिसको हम बोलते हैं कि सीरियसली या बहुत ही जिसको कह लो स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट वे में पीएचडी करवाई जाती है। सिनॉप्सिस से लेके कोर्स वर्क से लेके थीसिस सबमिशन तक का काम एकदम गहराई से uh, करवाया जाता है, ठीक है। तो that's the reason कि बहुत सारे रिसर्च के टूल्स, बहुत सारे रिसर्च से रिलेटेड चीजें जो मैं जानती हूँ मैं वो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, ठीक है जी। सो let's see, यहाँ से आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, ये मेरी एप्लीकेशन का लिंक है। और यहाँ पे आपको ये भी बता दूं कि ये मेरा एक कोर्स है जो मेरी एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, how to write research proposal. अब ये बिगिनर्स के लिए है, जैसे अभी अभी आपका जेआरएफ नेट क्लियर हुआ है तो आपको पीएचडी में एडमिशन लेनी है, बिगिनर्स के लिए ये कोर्स मैंने बनाया है। इसमें मैंने आपको कुछ बेसिक रिसर्च टूल्स बताए हैं बिगिनर्स के लिए, step by step guidelines on synopsis formation, literature review आपको कैसे करना है, रिकॉर्डेड क्लासेस है बेसिकली इसमें, और डाटा एनालिसिस के बारे में भी बताया है। डाटा एनालिसिस के बहुत सारे टूल्स होते हैं, बट मैंने यहाँ पे आपको बेसिक टूल एक्सेल के बारे में बताया कि ये बेसिक कोर्स है। ये मेरी एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, इसमें आपको मतलब छह से सात रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी जिसमें मैंने आपके research proposal के हर एक जो स्टेप होता है उसको एक एक क्लास में कवर करवाया हुआ है, ठीक है। तो ये कोर्स बहुत बच्चे इसमें एनरोल्ड हैं और अगर आपको भी इसका ज़रूरत है तो आप एप्लीकेशन से एनरोल कर सकते हैं। अब ये हमारा इकोनॉमिक्स का कोर्स है। चलो अब यहाँ पे हम बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे आप अपना प्रपोजल बनाते हो ना, तो उसमें सबसे पहले जो चीज रहती है वो है टाइटल, ठीक है। अब ये टाइटल कैसे, बच्चे पूछते हैं मैम हम कैसे टाइटल डिसाइड करें। टाइटल डिसाइड करने के दो रास्ते हैं, एक ऑनलाइन और एक ऑफलाइन, ठीक है। देखो ऑनलाइन रास्ते में क्या है कि आप आराम से, वो रहता है आपका गूगल स्कॉलर, ठीक है। गूगल स्कॉलर पर जाओ, गूगल स्कॉलर सर्च करो, क्रोम पर जाके, गूगल पे जाके गूगल स्कॉलर पे जाओ। तो इस पर जाकर आपका कोई भी एक टेंटेटिव सा कीवर्ड, जैसे मान लो कई बच्चों को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में इंटरेस्ट होता है, कई बच्चों को कंज्यूमर बिहेवियर में इंटरेस्ट होता है, कई बच्चों को इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट होता है। कोई भी बेसिक आपके दिमाग में कोई कीवर्ड चल रहा है, क्लाइमेट चेंज में कुछ पढ़ने में, रिसर्च करने में आपको इंटरेस्ट है, कई बच्चों को लिबरलाइजेशन जो अपने इंडियन इकोनॉमी है उस पर थोड़ा अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी, इन चीज़ों पर रिसर्च करने का रहता है, है ना। तो पहले वो एक कीवर्ड सा दिमाग में थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा कि आपको किस चीज़, किस टॉपिक में इंटरेस्टेड है आप। और यहाँ पे भी मैंने आपका टॉपिक नहीं डिसाइड किया, जस्ट मैं एक कीवर्ड की बात कर रही हूँ, ठीक है। एक वो कीवर्ड जैसे क्लाइमेट चेंज है या अनएम्प्लॉयमेंट है, पॉवर्टी है, या कुछ इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स पे आप एक्सपोर्ट्स एंड इंपोर्ट्स पर करना चाह रहे हैं, है ना। इस तरह का कोई कीवर्ड अपने दिमाग में बस पहले सोच लो, ये तो आप सोच सकते हो आई थिंक, ठीक है। अब इसी कीवर्ड को लेके आप गूगल स्कॉलर पे सर्च करो तो आपके सामने तमाम पेपर्स निकल आएंगे जिन्होंने इन कीवर्ड्स में इन चीजों पे रिसर्च किया हुआ है। अब वहां से आपको डिसाइड करना है आपका टाइटल। तो वो जो टाइटल है वो इस तरह से होना चाहिए, ध्यान से समझना। एक तो जितनी भी पहले रिसर्च हुई हुई है, ठीक है, उन जैसा हो सकता है, बट उनसे सिमिलर नहीं हो सकता, सेम नहीं हो सकता, सिमिलर हो सकता है। सेम का मतलब कि क्योंकि आपको नॉलेज गैप फाइंड करना होता है, नॉलेज गैप फाइंड कि आपका रिसर्च दूसरे के रिसर्च से कैसे अलग है, है ना। तो आप जैसे मान लो आपका क्लाइमेट चेंज में इंटरेस्ट है, आपने क्लाइमेट चेंज टाइप किया, आपके सामने काफी सारे पेपर्स निकल आए क्लाइमेट चेंज पर। तो अब यहाँ से आप अलग अलग वो पढ़ेंगे, टॉपिक्स पढ़ेंगे, रिसर्च क्वेश्चंस पढ़ेंगे, है ना। तो आपके दिमाग में आइडिया लगा, अच्छा ये ये चीजों पर रिसर्च हुआ हुआ है क्लाइमेट चेंज भी, इन चीजों पे काम हुआ हुआ है, मैं इसमें एक ये चीज एड ऑन कर देता हूँ और इस चीज पर मैं काम कर लूंगा। आई बात समझ में? इस तरह का आइडिया वो जो आपको मिलेगा गूगल स्कॉलर पे जाके, बात समझे मेरी? तो उसके लिए ना आजकल बच्चों में पेशेंस नहीं है, बैठकर पढ़ने का वो नहीं है कि पांच छह घंटे। देखो मेरी एक बात सुनो, एक अच्छा research proposal बनाने के लिए ऐसा नहीं है कि कहीं यहाँ से उठाया, यहाँ पे छाप दिया, यहाँ पे कॉपी किया, कूल बोर्ड पे पैराफ्रेज किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ये तरीका बिल्कुल गलत है। पहले आपको उसके बारे में लिटरेचर रिव्यू करना पड़ेगा। That means जो भी आपका टॉपिक है आपको पढ़ना पड़ेगा कि इसके बारे में पहले क्या रिसर्च हुआ हुआ है, किन किन ने क्या क्या रिसर्च किस ईयर में हुए हैं इस पर, है ना। तो आपको जो है उसमें क्या ऐड ऑन करना है, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल ले लो कि पहले इस टॉपिक पर जो रिसर्च हुई है बहुत पुरानी रिसर्च है, या जो इन्होंने इस टॉपिक पर रिसर्च की सेकेंडरी डाटा के बेस पर है, मेरा जो डाटा कलेक्शन है वो प्राइमरी रहेगा, या इन्होंने ये मेथड्स लगा के रिसर्च किया है, है ना, तो मुझे ये वाले मेथड्स यूज करने हैं, या इन्होंने ये वाला एक पॉइंट इसमें तो ढूंढा ही नहीं, इस इस चीज़ के नेगेटिव इम्पैक्ट भी होते हैं, उसका इन्होंने जिक्र ही नहीं किया, उसको मैं जिक्र करूंगा। मतलब वो आपको एक नॉलेज गैप यहाँ पे फाइंड करना थोड़ा सा कि पहले भी इस पर काम हुआ हुआ है, ठीक है, बट आप उस पर कुछ एक्स्ट्रा क्या कर सकते हैं थोड़ा, ठीक है। तो वही चीज आपकी रिसर्च को दूसरी चीजों से थोड़ा अलग साबित करेगी ना, बात समझे। तो ये चीज रहती है यहाँ पे। तो यहाँ से, और ऑफलाइन में क्या है, ऑफलाइन में ना आप यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस की लाइब्रेरीज में जाइए, लाइब्रेरीज में जाकर थीसिस देखिए। हमेशा यूनिवर्सिटीज की जो लाइब्रेरीज होती हैं वहां पे थीसिस होते हैं पुराने स्टूडेंट्स के, ठीक है, वो देखिए, उससे भी आपको आइडिया, उससे आइडिया जनरेट हो जाएगा आपके लिए पहले कैसे काम हुआ हुआ है किन किन चीजों पर, ठीक है। तो अब इसके लिए ये नहीं है कि आपको यूनिवर्सिटी जाने की भी जरूरत है, उसके लिए भी कृषि कोश, हमारे कृषि कोश है, चलो शोध गंगा रहता है, शोध गंगा, शोध गंगा करके एक वेबसाइट है, यहाँ पे जाइए, यहाँ पे उठा के उठाइए यहाँ पे थीसिस और पढ़िए, पढ़िए थीसिस। मान लो आप क्लाइमेट चेंज पे काम करना चाहते हैं, शोध गंगा पर विजिट करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे जाके आप अपना थीसिस में ऐसे सर्च का आता है, यहाँ पे क्लाइमेट चेंज टाइप कर दीजिए, उससे रिलेटेड कितने थीसिस निकल आएंगे, वहां से आप आइडिया जनरेट कर सकते हैं। बेसिक रिसर्च सारी आइडियाज के ऊपर रहती है, idea, how to generate idea, है ना। तो कैसे आपको एक कीवर्ड को पूरा रिसर्च क्वेश्चन बनाना है, impact of climate change on globalisation, है ना, तो कैसे एक कीवर्ड के थ्रू आपको पूरा टॉपिक बनाना है, ये या तो आप थीसिस पढ़ के डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटीज में ऑफलाइन बैठकर थीसिस पढ़ के कर सकते हैं, ऑनलाइन शोध गंगा पे जाके थीसिस पढ़ सकते हैं, गूगल स्कॉलर पे, मैं मैंने पर्सनली हमेशा गूगल स्कॉलर यूज किया, ठीक है, अपने आइडिया जनरेट करने के लिए, रिसर्च के लिए गूगल स्कॉलर यूज किया, तो ये यूज कर सकते हैं, ये हो गया। फिर टाइटल के बाद ना अगला यहाँ पे चरण आता है, सो टाइटल के बाद ना अगला यहाँ पे आता है स्टेज इंट्रोडक्शन का, इंट्रोडक्शन का। अभी जो इंट्रोडक्शन वाला स्टेज है ना, इसमें क्या आपका टॉपिक है उसका पूरा इंट्रो लिखते हैं, ठीक है। और बीच बीच में एक चीज याद रखिएगा, स्टडीज को मेंशन जरूर कर दीजिएगा। जैसे मान लो आपने ना इंट्रोडक्शन लिखने के लिए भी काफी सारे पेपर्स पढ़े हैं, ठीक है, अब किसी पेपर से आपने कोई लाइन उठाई थी, कोई लाइन उठाई थी, उसको आप अपने इंट्रोडक्शन में मेंशन करना चाहते हैं, तो उसको यहाँ पे कोट जरूर उसका कर दीजिएगा। मान लो वो रिसर्च थी, कोई भी नाम ले लो, मान लो अभिषेक शाह थी, अभी अभी अभिषेक शाह करके था, और उसका ये पेपर 2013 में आया था, तो इसको आपको कोट इस तरह से करना होता है, शाह 2013, ठीक है। मान लो इसके तीन चार और ऑथर थे आगे, तो फिर आप यहाँ पे लिख देंगे शाह एट ऑल, एट ऑल मतलब एंड अदर्स 2013। तो इस तरह से उसका उस कोट जरूर, बच्चों को पता ही नहीं, फ्रेशर्स कोई चीज पता ही नहीं है, ऐसे स्टडीज को कोट नहीं ना करेंगे, उनको लगेगा आपने लिटरेचर तो पढ़ा ही नहीं है, कैसे अपना प्रपोजल बना लाए हैं। ठीक है, तो आपने उससे पहले अपने टॉपिक से रिलेटेड पेपर्स पढ़ने हैं, लिटरेचर रिव्यू करना है, ठीक है, उनसे चीजें पढ़नी है और वो चीजें आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि मैंने ये लाइन इस पर्टिकुलर पेपर से। अब एक चीज और, अगर आप डायरेक्टली वो लाइन जैसे उस पेपर में लिखी थी वैसे ही आपने यहाँ पे पेस्ट कर दी तो प्लेगरिज्म आ जाएगा, प्रॉब्लम है। उसके लिए फिर या तो आपको अपने दिमाग से ही उसको पैराफ्रेज कर लीजिए थोड़ा, नहीं अगर दिमाग इतना पैराफ्रेज कर सकता तो क्विल बोट या ग्रामरली के थ्रू थोड़ा उसको पैराफ्रेज कर लीजिए, ठीक है, फिर यहाँ पे उसको पेस्ट करिएगा। क्लियर? तो ये हो गया। फिर तीसरे नंबर पे आपका आएंगे ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव्स बेसिकली आपके तीन से चार तो कम से कम ऑब्जेक्टिव्स बना के चलेंगे आप, ठीक है। फिर चौथा चीज यहाँ पे आएगा आपका लिटरेचर रिव्यू, ठीक है। अब लिटरेचर रिव्यू में आठ से दस स्टडीज मेंशन करनी है आपको इस टॉपिक से रिलेटेड, वो भी वैसे ही जैसे मैंने कहा, जैसे मान लो पहली स्टडी शॉर्ट शाह 2013 फाउंड that, जो भी है उसकी स्टडी एक पैरे में लिख दीजिए। फिर इस तरह से आठ से दस स्टडीज आपको मेंशन करनी है कि इस बंदे ने इस टॉपिक पे क्या रिसर्च किया। फिर उसके बाद आपको मेंशन करना है आपका नॉलेज गैप। नॉलेज गैप मतलब आपकी जो स्टडी है इनसे कैसे डिफर कर रही है, जो मैंने चीज कही, आपकी स्टडी इनसे कैसे डिफर कर रही है, ठीक है। फिर सिक्स्थ नंबर पे यहाँ पे आपको बनाना है मेथोडोलॉजी। अब जो मेथोडोलॉजी है, this is very very important thing, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है मेथोडोलॉजी। देखो जो ये मेथोडोलॉजी रहती है ना, मेरी बात सुनो ध्यान से, मेथोडोलॉजी में एक दो पार्ट्स में इसको हम डिवाइड कर लेते हैं। मेथोडोलॉजी में एक तो है कि आपने डाटा कहाँ से कलेक्ट करना है उसके लिए, अपने हिपोथेसिस को प्रूव करने के लिए। हाँ, कई यूनिवर्सिटीज में एक हिपोथेसिस वाला कॉलम भी बनाते हैं कि आपका हिपोथेसिस के आप क्या प्रूव करना चाह रहे हैं, कई यूनिवर्सिटीज में बनाते हैं, ठीक है। That synopsis का पैटर्न यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी वेरी करता है, आपको तो अपना research proposal लेके जाना है, फाइनलाइज आपकी यूनिवर्सिटी ने आपके एडवाइजर ने करना, उसमें चेंजेस करवा कर, ठीक है। सो दूसरा इसमें है कि उस डाटा को कलेक्ट करके उसका एनालिसिस आपको कैसे करना है, एनालिसिस के टूल्स कौन से यूज करने हैं, लोट ऑफ एनालिसिस टूल्स, बहुत सारे एनालिसिस टूल्स हैं, सी ए जी आर, इकोनॉमिक्स की पर्टिकुलर बात करिए, लॉजिट टॉबिट रिग्रेशन हो गया, फिर आपका कॉब डुगला प्रोडक्शन फंक्शन लगा दिया आपने, इस तरह बहुत सारे नंबर ऑफ टूल्स हैं, आप कौन सा टूल यूज कर रहे हैं, ठीक है। फिर वो जो एनालिसिस है वो आपको करना किस पर है ये भी पहले डिसाइड है, जैसे एक्सेल करना है, चलो ये चीजें बाद की है, ये अभी नहीं जरूरत मेंशन करने की, ये बाद में आपका एडवाइजर इसके बारे में आपको सलाह देगा, मैं इसके बारे में नहीं बात करूंगी। तो एनालिसिस के टूल्स कौन से यूज करने हैं आपको, और डाटा, डाटा कलेक्ट या तो आप प्राइमरी करेंगे, फिर अगर प्राइमरी करना है, प्राइमरी के आगे बहुत चीजें मेंशन करनी पड़ती हैं कि प्राइमरी में आपको सैंपल कैसे सिलेक्ट करना है, कहाँ से सिलेक्ट करना है, मल्टी स्टेज सैंपलिंग रहेगी या स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग रहेगी, कौन सा सैंपलिंग प्रोसीजर रहेगा जो आपको डाटा कलेक्ट करना है, रिस्पोंडेंट्स कौन से रहेंगे, उसके लिए आप इंटरव्यू शेड्यूल बन, बनाओगे, क्वेश्चनरी बनाओगे, वो सब चीजें इसमें मेंशन करनी पड़ेगी।
ठीक है, कितने टोटल हाउस होल्ड लोगे या टोटल कितने आप कितने का सैंपल लोगे, वो सारा मेंशन करना पड़ेगा। सेकेंडरी डाटा में कहाँ से सेकेंडरी डाटा ले रहे हो, कितने ईयर्स का सेकेंडरी डाटा ले रहे हो, ठीक है, और रिपोर्ट्स से ले रहे हो, किन रिपोर्ट्स से ले रहे हो, ये सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन करनी, ठीक है। फिर यहाँ पे आगे आपके एनालिसिस टूल्स, अब ये कहाँ कैसे एनालिसिस करना है बात की बात है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इकोनॉमिक्स में बहुत सारे एनालिसिस टूल्स होते हैं, जैसे एक्सेल सबसे सिंपल है, फिर स्टैट आ जाता है, एसपीएसएस आ जाता है, ई व्यूज आ जाता है, ठीक है। तो अगर आप कहोगे तो मैं इस पर भी एक कोर्स लॉन्च कर सकती हूँ यूट्यूब पर, फ्री में आपको इन टूल्स के बारे में भी पढ़ा सकती हूँ अगर आपको जरूरत लगे तो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मेथोडोलॉजी में आपका रहेगा, क्लियर। फिर इसके अलावा आप तीसरा एक और बना सकते हो, एनालिसिस, वैसे ठीक है यही, चलो एनालिसिस कैसे आपने उसका किया है, हाँ, and what statistical tools you have used, ठीक है। तो ये मतलब सारा सिनेरियो इसका रहता है। होपफुली काफ़ी हेल्पफुल रही होगी आपके लिए वीडियो, अच्छी लगी तो बताइएगा कमेंट्स में। Thank you so much.